Hello friends, dear parents, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं The Winning Edge का डिफेंस चैनल। और इस चैनल पर अभी तक हम आपके लिए लेकर आते थे आरआईएमसी, सैनिक स्कूल और मिलिट्री स्कूल के बारे में जानकारी। अब मैं जब मैंने अपने <laughs> जो व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, उनको प्रॉमिस किया था कि यूपी सैनिक स्कूल और नवोदय विद्यालय दो चीज़ें रह गई थी जिनके बारे में हमने अभी तक रिसर्च नहीं की थी। हम रिटायर्ड व्यक्ति हैं, थोड़ा समझने में सीखने में टाइम लगता है और हमारा बहुत सारा काम चलता रहता है। चौबीस घंटे ही मैं ड्यूटी पर होता हूँ, चौबीस घंटे छुट्टी पर होता हूँ। लेकिन ये जवाहर नवोदय विद्यालय का जैसे जैसे मैंने जानकारी प्राप्त की यूट्यूब पर कई अच्छे वीडियोस भी देखे और उनका प्रोस्पेक्टस कल पूरा पढ़ा। प्रोस्पेक्टस मैं आपको दिखा दूंगा, ये मैंने <laughs> डाउनलोड करके प्रिंट किया है और इसमें सारे नोट्स मैंने बनाए हुए हैं क्या क्या आज आपसे बात करने वाले हैं। तो जो नवोदय विद्यालय है उसके बारे में <clears throat> इस वीडियो को हम शॉर्ट वीडियो रखते हैं। बताऊंगा कि क्या क्यों आपको ये जानना चाहिए, क्या फ़ायदे हैं और हमारे बच्चों को इससे क्या लाभ होने वाला है। सबसे पहले जो फंक्शनल जो नवोदय विद्यालय हैं, इसका मैं कलर चेंज कर लेता हूँ पेन का ताकि आपको याद रहेगा। 649 नवोदय विद्यालय हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में एक है, कई डिस्ट्रिक्ट्स में दो दो भी हैं। दिल्ली के निवासी जान लें, दिल्ली में दो हैं। और ये क्लास सिक्स में, क्लास एट्थ में और क्लास इलेवेंथ में एडमिशन लेते हैं। लेकिन अभी हम केवल क्लास सिक्स के एंट्रेंस एग्जाम की बात करेंगे। सौ नंबर का एंट्रेंस एग्जाम होता है, जनवरी के महीने में होगा। इस बार जनवरी में नहीं होगा, इस बार नवंबर में होगा। चार नवंबर को फर्स्ट फेज एंड बीस जनवरी ट्वेंटी फोर को सेकेंड फेज में, दो फेजेस में एग्जाम कंडक्ट होगा। सौ नंबर का एग्जाम होता है। और ये यहाँ पर हमारे चैनल पर इसका डिस्कशन इसलिए है कि जो भी आप थर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड सब्सक्राइबर्स हैं, उसमें से कम से कम बीस हज़ार जो सब्सक्राइबर हैं इससे डायरेक्टली अफेक्टेड होते हैं। मुझे जानकर बहुत अच्छा लगा कि जिन भी पेरेंट्स ने, जिन्होंने हमारे साथ सैनिक स्कूल का पैकेज लिया है या आरआईएमसी का पैकेज लिया है, वो नवोदय के विद्यालय के बारे में हमसे ज़्यादा जानते हैं, उनके बच्चों ने ऑलरेडी अपीयर कराए। लेकिन फिर भी हमारा देश में एक सौ बयालीस करोड़ की जनसंख्या है, मुझे अभी तक नहीं पता था। मतलब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें इसके बारे में जानकारी नहीं है। जिनको जानकारी है वो इस वीडियो में कुछ कमियां पाएंगे, पक्का मुझे बताएं। अब हम धीरे धीरे जब इस पर रिसर्च शुरू कर दिया है, आप छः महीने में देखेंगे जवाहर नवोदय विद्यालय का बिल्कुल हमारे को ग्रिप आ गया। अच्छी बात क्या है कि क्लास फिफ्थ में जो बच्चा पढ़ रहा है वो एग्जाम दे सकता है। अस्सी बच्चे लेते हैं क्लास सिक्स में हर विद्यालय में। Fifty one thousand nine twenty vacancies हैं थ्योरेटिकली साल में, ओनली क्लास सिक्स के लिए। तो आप देखिए कि कितना बड़ा आ, ये मिशन है। और सबसे अच्छी बात क्या है कि आठवीं तक कोई भी फीस नहीं है। नाइन्थ से किसी कैटेगरी से फीस लेते हैं, बाद में जब हम लंबा वीडियो बनाएंगे छः सौ रुपये और उसके बाद आगे जाके पंद्रह सौ रुपये प्रति माह फीस है। रहना, खाना, पढ़ना, किताबें, कपड़े, ये सब पूरा का पूरा जो है हॉस्टल की सुविधा सब कुछ जो है सरकार वहन करती है। इतना बड़ा मिशन हमारे देश में चल रहा है और मुझे बहुत गर्व की अनुभूति हो रही है, गर्व महसूस हो रहा है इसके बारे में बात करते हुए। मुझे पढ़ रहा था, मुझे इतनी अच्छा लग रहा था क्योंकि सरकार प्रतिबद्ध है, कटिबद्ध है अच्छी एजुकेशन को प्रोवाइड करने में, और ये अभी के नहीं, 1986 से चल रही है। दुख की बात यह है कि मेरी भी <clears throat> शादी हुई 1997 में और बच्चे भी हुए, दोनों बच्चे अभी एक एक ग्यारहवीं में डॉटर पहुंच गया, लड़का कॉलेज में ख़त्म करने वाला है। मुझे इसके बारे में आज तक पता नहीं था, क्योंकि जब हमारे बच्चे उतने थे हम लोग अपना आर्मी में अपना काम करते, बॉर्डर वगैरह पे गोलियां चला रहे थे, तो ये हमें कोई कोई बताने वाला नहीं था। और यूट्यूब पे मैंने देखा बड़े अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट्स ने, कई बेचारे अपने भी मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, उन्होंने वीडियोस बनाए। तो इक्यावन हज़ार नौ सौ बीस बच्चे, मतलब बावन हज़ार के करीब बच्चे क्लास सिक्स में अपीयर कर सकते हैं। बड़ा पिक्यूलियर है इसका सिस्टम। तो जब हम इसका प्रोस्पेक्टस डिस्कस करेंगे, अभी के लिए मोटी मोटी जानने वाली बातें क्या है <clears throat> कि जो भी वैकेंसी है डिस्ट्रिक्ट वाइज हैं, आपका जो जिला है, आपके हर ज़िले में एक नवोदय विद्यालय एक से ज़्यादा है जहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा है। और इसमें एक और कैच क्या है उसको भी अलग रंग से लिख देते हैं। 75% जो सीटें हैं रूरल ग्रामीण क्षेत्रों के लिए आरक्षित हैं, और बाकी जो 25 है, ये नहीं कि बाकी 25 शहरी क्षेत्र के लिए, बाकी 25 ओपन कैटेगरी हैं, जो कि ये कम से कम ये भरने के बाद अगर मेरिट में ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे आगे आते हैं तो और, और भी बढ़ सकती हैं। और एक तिहाई, वन थर्ड जो टोटल सीट्स हैं वो कन्याओं के लिए आरक्षित हैं। ये भी बहुत बड़ी बात है। सरकार इतनी मेहनत कर रही है हमारे बच्चों को, अगली पीढ़ी को एक अच्छी शिक्षा देने की। और अच्छी बात क्या है, सब कुछ फ्री होने के बावजूद भी अगर आप चैलेंज करना चाहते हैं, आप इनका सिलेक्शन रेट देखिए। एनडीए का नहीं बताऊंगा क्योंकि हमारा चैनल तो डिफेंस चैनल है, जेईई एडवांस और मेंस और नीट, तो मतलब बहुत ही उच्च दर्जे के स्कूल हैं। सिलेक्शन बहुत मुश्किल है। दुख की बात है कि बच्चा केवल एक ही बार दे सकता है। ग्रामीण क्षेत्र में होने के लिए बड़े जद्दोजहद करनी पड़ेगी। तो अगर आप ग्रामीण हैं तो तीसरी, चौथी, पांचवी तीनों ग्रामीण क्षेत्र के स्कूल से एक एक साल करना है, यानी कि जंप करके गलत सर्टिफिकेट बना के आप जमा करना है। इन तीन साल में बच्चा अगर एक दिन भी शहरी स्कूल में चला गया तो वो मान्य नहीं होगा, शहरी क्षेत्र की वैकेंसी भी गिना जाएगा, उसको सीट नहीं मिलेगी, एलिजिबिलिटी खत्म हो जाएगी। अब आप किसी और डिस्ट्रिक्ट में रह रहे हैं और आप बिलोंग कहीं और को करते हैं, तो जहां पर ये बच्चा तीन चार पाँच वो पढ़ रहा है और स्थायी निवास आपका उसी डिस्ट्रिक्ट का है, तभी आप उस डिस्ट्रिक्ट के नवोदय विद्यालय के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अच्छी बात क्या है, फॉर्म इसका फ्री है, एग्जामिनेशन फीस कोई नहीं है, सब कुछ है, सरकार सारी सुविधाएं दे रही है। लेकिन सारा डॉक्यूमेंट है वो चेक होगा आपके सिलेक्शन के बाद। पेपर बहुत आसान है, मैंने पेपर देखा, पेपर में तो कोई मुश्किल नहीं है। तो यहाँ पर हमारे चैनल पर आने का इस वीडियो का कारण ये है कि जो भी बच्चे सैनिक स्कूल और मिलिट्री स्कूल की तैयारी करने, एक बार नवोदय विद्यालय की वेबसाइट पर जाएं, प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड करें और देखें क्या हम एलिजिबल हैं कि नहीं है। क्योंकि देखने वाली बात क्या है, 10 अगस्त 2023 जो है <clears throat> फॉर्म भरने की अंतिम तिथि है। इसमें अभी है आपके पास एक महीना से ज़्यादा का समय है, <clears throat> तो आप ये कर सकते हैं। मैंने कहा इस वीडियो बनाने का उद्देश्य क्या है कि कुछ व्यक्तियों को इससे लाभ मिलना चाहिए। बहुत हमारे पास हमारे देश में बड़े पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, उनकी जानकारी का लेवल बहुत ज़्यादा है। मेरे को तो अभी कल परसों से ही इसमें इंटरेस्ट आया। और अच्छी बात क्या है कि जो पेपर का पैटर्न है बहुत ही सिंपल है। या मैं पूरी डेटा जो लिखा है मैं मिटा देता हूँ। एक बार डेट ऑफ बर्थ बताते हैं कि एक पाँच दो हज़ार बारह से लेकर आपका जो बच्चे का डेट ऑफ बर्थ है thirty one seven two zero one four, दोनों दिन इंक्लूडेड होते हैं। मतलब अगर बच्चा एक मई 2012 को पैदा हुआ वो भी अप्लाई कर सकता है, इकतीस सात दो हज़ार चौदह को पैदा हुआ है वो भी कर सकता है, इसके ब्रैकेट वाले सारे कर सकते हैं। एक बारी आप नवोदय विद्यालय में अगर एग्जाम दे चुके हैं, आप दोबारा नहीं दे सकते, खाली एक ही बार देना है आपने। और वो बच्चा इस साल पांचवीं में पढ़ रहा होना चाहिए, ये भी जरूरी है। <clears throat> क्लास फोर्थ वाला नहीं दे सकता और क्लास सिक्स वाला नहीं दे सकता, पांचवीं पास कर लिया वो नहीं दे सकता। मतलब जो छठी में आ गया तो उसने इस साल पांचवीं में पढ़ रहा होना चाहिए। अगले साल जब तक एडमिशन होगा तब तो इसका नैरो हो जाता है। लेकिन मैंने क्या कहा है, 120 करोड़ है हमारी जनसंख्या, 51,920 तो आपको मेरे देहरादून शहर से मिल जाएंगे बच्चे एलिजिबल जो हैं। और ये 80 बच्चे ही लेते हैं हर साल एक क्लास में, ये भी क्या है। <clears throat> तो ये सब चीज़ें जानकारी देना इसलिए आवश्यक था कि आप अभी नवोदय की वेबसाइट पर जाएं। मैं इसको क्लियर कर देता हूं। करना क्या आपने, नवोदय विद्यालय की वेबसाइट पर जाएं, अपने आप नवोदय विद्यालय सर्च करेंगे बस वहाँ पर एडमिशन का फॉर्म खुला हुआ है। 10 अगस्त जो है लास्ट डेट है। फॉर्म भरना बहुत आसान है। आपको बस जो डिस्ट्रिक्ट का आपका निवास प्रमाण पत्र है और बच्चे का जो स्कूल सर्टिफिकेट है वो भी दिखाएंगे, स्कूल के जो हेडमास्टर साहब साइन करेंगे, वो दो चीज़ें आपने करनी है, अपलोड के लिए तैयार रखनी है। बच्चे की फ़ोटो लगेगी, बस ये सब चीज़ें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो मैं चाहता हूं कि नवोदय विद्यालय के बारे में आप आराम से तसल्ली से स्टडी करें। अभी 15-20 दिन के बाद भी फॉर्म भरेंगे, कुछ जाएगा नहीं, क्योंकि Sainik school plus RMS plus Jawahar Navodaya Vidyalaya, तीन आपके पास, जो पांचवें में पढ़ रहा है बच्चा उसके लिए तीन ऑप्शन बढ़ जाती हैं, एक ऑप्शन बढ़ जाती है, और सिलेबस बिल्कुल सेम है जो आप सैनिक स्कूल का पढ़ रहे हैं, केवल परसेंटेज ऑफ क्वेश्चंस है वो थोड़ा सा अलग है, भाषाओं का थोड़ा सा फर्क है। बहुत सारी भाषाओं में आप एग्जाम दे सकते हैं। तो जो इसका 100 मार्क्स का जो एग्जाम है उसमें 40 सवाल तो केवल रीजनिंग के हैं, इंटेलिजेंस के हैं, एमसीक्यू बेस्ड है, नेगेटिव मार्किंग नहीं। ये 50 नंबर का है। <clears throat> उसके बाद मैथ्स है, उसमें 20 सवाल आते हैं और 25 नंबर का है। और उसके बाद लैंग्वेज है, भाषा, जिसमें इंग्लिश हिंदी सब शामिल है, वो भी 20 सवाल आएंगे, 25 नंबर का। तो टोटल 100 <clears throat> नंबर का आपने 2 घंटे में एग्जाम देना है। <clears throat> अभी 100 मार्क्स हैं, क्योंकि एग्जाम का पैटर्न बहुत सिंपल है। आप जब सैनिक स्कूल आरएमएस जैसे मुश्किल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, बच्चे इसमें 100 में से 100 नंबर भी ले आए हैं। 97, 96 ऐसे कट ऑफ गया है, जिसके 92 नंबर आए उसका भी नाम नहीं आया। इतना आसान है। तो जब <clears throat> फॉर्म भरना फ्री है, एग्जाम देना फ्री है, तो मैं चाहूँगा कि सभी जो पाँचवीं क्लास में पढ़ रहे हैं बच्चे, चाहे वो रूरल वैकेंसी में जाते हैं चाहे अर्बन में जाते हैं, उसकी चिंता ना करें। हम अभी अपने जो बैचेस चल रहे हैं उसमें नवोदय के भी पेपर कराएंगे इनको। बहुत समय है, वो 4-5 पेपर करा दे बच्चा क्रैक कर लेगा, क्योंकि हम हायर लेवल मैथ्स पढ़ा रहे हैं, हम इंटेलिजेंस जो सैनिक स्कूल के अंदर शामिल है, प्लस हम और सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं। इसमें जीके का तो कुछ है ही नहीं, वो जीके सोशल स्टडीज साइंस वगैरह कुछ नहीं है, केवल इंटेलिजेंस, लैंग्वेज एंड आपका मैथ्स। और अच्छी बात क्या है कि 8वीं तक शिक्षा जो है नवोदय विद्यालय 3 भाषाओं पर काम कर रहा है। 8वीं तक आपकी जो रीजनल लैंग्वेज है, मातृभाषा, उसमें पढ़ाई होती है। 9th से लेकर 12th तक सोशल स्टडीज हिंदी में है और बाकी सब्जेक्ट इंग्लिश में है। बहुत जोर है स्पोर्ट्स पर, गेम्स पर, फिजिकल फिटनेस पर, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट पर और स्किल डेवलपमेंट पर।
मेरी कल दिल्ली के नवोदय विद्यालय की एक्स दो स्टूडेंट से बात हुई, एक से व्हाट्सएप पे बात हुई, एक को मैंने कॉल किया। इनको बच्चों को नाइन्थ में जब नौवीं में जाते हैं एक साल के लिए माइग्रेशन स्कीम के अंतर्गत, वो कह रहे हैं दिल्ली में दो नवोदय विद्यालय हैं, ये एक जाते हैं गोवा, दूसरा भी महाराष्ट्र के किसी स्कूल में जाते हैं, ताकि बच्चा दूसरे प्रदेश के कल्चर, उसकी भाषा को सीख के देख के आए और एक साल वहाँ जाना कंपलसरी है। इतनी महान स्कीम हमारे देश में चल रही है, हमें नहीं पता था। तो नवोदय विद्यालय न केवल <clears throat> आपके बच्चे का मानसिक, बौद्धिक, शारीरिक विकास पर ध्यान देते हैं, बहुत अच्छा एक सशक्त नागरिक बनाते हैं और बिल्कुल ज़ीरो पैसे हैं। एस सी, एस टी, दिव्यांग और लड़कियों के लिए तो पूरा ही फ्री है, एक भी पैसा नहीं देना। जो गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, जनरल वाले जो आते हैं वो पहले छः सौ रुपये देते हैं, फिर बाद में पंद्रह सौ रुपये प्रति माह देते हैं, कुछ भी नहीं है। इतना बढ़िया है। और आप अगर यूट्यूब पे सर्च करेंगे नवोदय का रूटीन है, कई लोगों ने वीडियो बना के डाले हैं। सुबह पाँच बजे उठते हैं, फिजिकल ट्रेनिंग करते हैं, नाश्ता करते हैं, अच्छा खाना खिला रहे हैं, बढ़िया। मतलब इसका जो मैनेजमेंट है, एडमिनिस्ट्रेशन है, मुझे बहुत देख के अच्छा लगा, बड़ी पॉजिटिव मेरे को फीलिंग आई। तो मैं चाहूँगा कि नवोदय विद्यालय पर हम और सोच विचार करें और जांच पड़ताल करें और इसको अपने बच्चा अगर वो एलिजिबल है तो, एलिजिबिलिटी कंडीशन बहुत सारी है। तो अगर आप प्रोस्पेक्टस, ये मैंने कहा ये डाउनलोड किया, मैंने तो प्रिंट कर लिया, आपको मैं सॉफ्ट कॉपी आप कहेंगे हम भेज देंगे। हमें आपने क्या करना है, इस नंबर पर मैं हर एक को बताता हूँ, मेरे को व्हाट्सएप करिए seven four one seven six five double six double three, WhatsApp करें। और ये वीडियो में तो अभी मैं पूरी डिटेल में ही बात करने वाला हूँ, पूरा प्रोस्पेक्टस डिस्कस करेंगे, एक एक चीज़ डिस्कस करेंगे, क्या क्या आप लोगों के जानने के लिए है, ताकि बिल्कुल क्लियर हो जाए कि हमें क्या करना है। तो मैं चाहूँगा अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपके परिवार में कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसका बच्चा अभी पहली क्लास में गया है, नया पैदा हुआ है, एल के जी में पढ़ रहा है, सेकंड थर्ड फोर्थ कहीं भी है, फिफ्थ से पहले, तो आपने ये जो है वीडियो उसके साथ शेयर पक्का करना है। मैंने बताया था कि आप अगर ऐसे हैं तो आपने कोशिश करना है कम से कम एक और व्यक्ति को ऐसे ही स्थिति में लाने का। ये आपका बिल्कुल प्लस वाला <laughs> काम हो रहा है, वो भी करेगा ऐसे करके, ऐसे करके बढ़ता ही जाएगा, तो खुशी ऐसे बढ़ती है। और यही आपके पुण्य भी बढ़ रहे हैं। ऊपर जो आपके खातों का हिसाब हो रहा है, मैं हर बारी बनाता हूँ, उसमें आपके इसमें पन्ने खत्म हो जाएंगे प्लस वाली साइड पे, इतने ज़्यादा अच्छे काम हो जाएंगे, क्योंकि इस सब का कोई ना कोई हिस्सा अच्छाई का आपके पास आ रहा है। मैं नहीं कह रहा कि हमारा जो वीडियो बहुत ही महान है, ये सब कुछ है, लेकिन ये जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने कहा कि 52 इयर्स की एज तक मुझे इसके बारे में ज़ीरो नॉलेज थी, ज़ीरो। <clears throat> शहर में पढ़ा हूँ, सेना में अफसर रहा हूँ, सब कुछ किया है, लेकिन नॉलेज नहीं है, नहीं होती। सब चीज़ें हमें सबको जानना ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो यंग पेरेंट्स हैं, और ये स्पेशली एक वरदान है उन बच्चों के लिए जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से हैं, जो फीस अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। अब फीस भी अफोर्ड नहीं कर सकते और बच्चा पढ़ेगा भी नहीं, ये तो गलत है। लेकिन इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है और बच्चा आपका हीरा है, सितारा है, उनके लिए तो वरदान है बिल्कुल नवोदय विद्यालय, क्योंकि सिलेक्शन कॉम्पिटिटिव एग्जाम के थ्रू ही होगा, ये भी ध्यान रखना है। तो जो बिल्कुल साधनहीन है उन व्यक्तियों के लिए जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है या आर्थिक रूप से पिछड़ा या कमज़ोर वर्ग है, उनके लिए ये नवोदय विद्यालय स्कीम बिल्कुल गोल्ड क्लास है। तो आप इतने इस बात को ध्यान देना है। हम भी क्या करेंगे, अपने मोबाइल एप्लीकेशन पर नवोदय विद्यालय का एक फ्री कोर्स 99 रुपीज़ हंड्रेड रुपीज़ का कोर्स बना के डाल देंगे। सौ रुपये खर्च करिए पक्का, लेकिन ये करना अपने बच्चे को कराना ज़रूरी है। तो मैं चाहता था इस वीडियो के ज़रिए <clears throat> हम एक नए मिशन की शुरुआत करें। नवोदय विद्यालय के बारे में बहुत सारे तथ्य हैं जिनके बारे में जानना ज़रूरी है, जिनके बारे में आपको क्लैरिटी चाहिए। अगला जो हम वीडियो बनाने वाले हैं, इसके बाद ही रिकॉर्ड होगा वो भी, तो उसमें मैं इसके बारे में डिटेल में बात करूंगा। और मैंने अपना नंबर दोबारा लिख देता हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन में इसमें मिल जाएगा, seven four one seven six five double six double three, sorry seven four one seven six five double six double three. और ये है व्हाट्सएप विस्की अल्फा, ये करना पक्का करिए, आज नहीं कल आपको पक्का मैं जवाब दूंगा। अगर आवश्यक हुआ तो कॉल करूंगा। आप लिखें टॉक टू कर्नल लेडी, मुझे बात ही करनी है, ये ऐसा करके मैसेज कर लें। लेकिन सारे लोग ये मत करें, आप अपनी समस्या लिख दें कि मेरे बच्चे का डेट ऑफ बर्थ ये है, ये ये करके, जिसका लिखित में जवाब दिया जा सके लिखित में जवाब देंगे। That is all in this video. Please subscribe to our channel, please share the information about channel with others, because बहुत सारी इंपॉर्टेंट, <laughs> बहुत सारी रोचक जानकारियों के साथ हम आपसे मिलते रहेंगे। ऑलमोस्ट अभी डेली हो गए अफेयर, तो चलते चलने दीजिए, बातचीत का सिलसिला चल पड़ा है तो क्यों रोका जाए। Thank you, bye bye and जय हिंद।